अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, Homely Zaiqa चैनल में आज हम बना रहे हैं mutton chanp का स्टू। mutton chanp ये मैंने वन के जी mutton chanp लिए हैं। अच्छा, इसमें बहुत अच्छे से फैट लगा हुआ है तो इसलिए मैं आज कुकिंग ऑयल यूज़ नहीं करूँगी। आप चाहे तो कुकिंग ऑयल यूज़ कर सकते हैं हाफ कप, लेकिन मैं इसमें बिल्कुल भी कुकिंग ऑयल यूज़ नहीं करूँगी। अच्छा, ये 700 ग्राम हमने प्याज लिए, तीन बड़ी प्याज हैं इनको काट लिया है, दो दही लिए हैं, ये आप 100 ग्राम दही ले लीजिए। और इसके साथ ही हमने लिए हैं तीन बड़े टमाटर, एक छोटा पीस अदरक का, आठ दस हरी मिर्चें और दो स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट। गरम मसाले में हमने लिया है तीन तेज़पात लिए हैं ये, और ये छोटी मिर्चें हैं साबुत, ये आठ से दस ले लीजिए। ये छोटी हैं गोल वाली, ये बहुत तेज़ होती हैं इसलिए मैंने थोड़ी कम ली हैं। अच्छा, एक बड़ी इलायची है, एक चमचा, एक स्पून हमने ये ज़ीरा लिया है, साबुत ज़ीरा, और ये दालचीनी का पीस, एक बादियान का फूल, चार हरी इलायची, छोटी इलायची, और चार पांच लौंग, हाफ स्पून काली मिर्च, और ये थोड़ा सा सूखा धनिया। थोड़ा सा हम इसमें नमक डालेंगे, एक स्पून भर के। <clears throat> नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिए। अच्छा, ये हमने खाली पॉट लिया है और इसमें हम, इसमें अभी देखिए चाप में कुछ नहीं लगाया और ये हम चाप ऐसे के ऐसे ही इसमें रख देंगे। मैंने जैसे बताया कि कुकिंग ऑयल नहीं यूज़ कर रही हूँ तो इसको मैं इसलिए नीचे रख रही हूँ ताकि ये हीट से मेल्ट हो जाए और इसका जो ऑयल रिलीज़ हो उसमें खाना बने, खाना बने मतलब ये recipe बने। अच्छा, अब इसको मैंने ये चाप लगाई और उसके बाद ये प्याज डाल लेते हैं। प्याज नीचे इसलिए नहीं डाली क्योंकि उसका कच्चा टेस्ट नहीं आए चाप में और उसको टेस्ट अच्छा हो जाए। अच्छा, इसमें हरी मिर्चें और सभी चीज़ें हम ऐसे ही डाल देंगे क्योंकि थोड़ी देर बाद हमें इसको मिक्स करना है, थोड़ी देर पक जाए। अच्छा, लहसुन अदरक का पेस्ट भी ऐसे ही लगा देती हूँ। सभी मसाले इस तरह डाल दिए। ये गरम मसाले भी इसी तरह डाल देती हूँ। बाकी बची हुई प्याज भी इसमें ऐसी डाल देती हूँ। और अब मैं इसमें दही डाल देती हूँ। पहले इसमें नमक डाल देती हूँ। ये मैंने वन एंड हाफ स्पून डाल दिया नमक, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिए। वैसे इसमें वन एंड हाफ स्पून या टू स्पून सही है। अब इसमें दही ऊपर से डाल देते हैं। बाकी बची हुई प्याज भी इसमें मिक्स कर देते हैं और इसको ऊपर से ऐसे लगा। अच्छा, गोश्त को मिक्स नहीं किया, गोश्त नीचे ही रखा हुआ है चापे, ताकि वो उसमें अच्छा सा रेड कलर आ जाए और अच्छे से वो फ्राई हो जाए अपने ही फैट में। और फिर बाद में हम इसको मिक्स करेंगे। इस तरह बनाकर देखिए बहुत ही ज़बरदस्त टेस्ट आता है। अब इसको हम 10 मिनट के लिए तेज़ आंच पे रख देते हैं।
मीडियम हीट पे रखिएगा, तेज़ मत रखिएगा। अच्छा अब ये दस मिनट बाद हटाती हूँ मैं, देखिए ये पकने लगा है। अब इसको मिक्स कर देते हैं। और इसमें चाप वगैरह और प्याज वगैरह का पानी भी छुट गया है इसमें, अच्छा सा पानी हो गया है। अब इसको को हम अच्छे से मिक्स करते हैं और फिर इसको हम दोबारा इसको कवर कर देते हैं। पॉट छोटा है थोड़ा और ये ज़्यादा है, मुझे बड़ा पॉट लेना चाहिए था। चलिए, अब हमने 10 मिनट बाद हमने देखा कि ये इस तरह पक रहा है। अब बीच बीच में खोल खोल के देख रही हूँ मैं ताकि जले नहीं या क्या है। तो अब इसमें देखिए पानी कितना ज़्यादा हो गया है और अच्छे से ये हो गया। अब इसको दस मिनट, पाँच मिनट मैं और पकाऊंगी और उसके बाद मैं इसको भून लूँगी। इसका हटाकर, इसको खोल कर और इसको अच्छे से पका के हम भून लेते हैं ताकि इसका पानी सूख जाए। और प्याज भी मेल्ट हो गई है पूरी और इसका फैट भी मेल्ट हो गया अच्छे से। अब इसको हम अच्छे से भून लेते हैं। तेज़ आंच पे भूनिएगा ताकि, और गोश्त बहुत ही ज़्यादा अच्छे से गल चुका है और बहुत ही ज़्यादा अच्छी खुशबू आ रही है इसमें। गोश्त कुछ ज़्यादा ही गल गया है। अब हम देखिए तैयार हुआ है इसे और इसको डिश आउट करते हैं। बिना ऑयल का है तो इसलिए ज़्यादा ऑयल नज़र नहीं आ रहा आप इसको इसमें, लेकिन इसकी खुशबू बहुत ज़बरदस्त आ रही। अब ये बन के तैयार हुआ है और अब आप देखिएगा कितना मज़ेदार लग रहा है और बहुत ज़्यादा गल गया है और टेस्ट बहुत अच्छा हुआ है इसका। हमारी recipe से बनाइए। आपको हमारा recipe पसंद आती है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए। कमेंट में करके बताइएगा कैसा लगा आपको।